नमस्कार दोस्तों, waytolearngk में बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज का हमारा टॉपिक है सिन्धु घाटी सभ्यता। इससे पहले मैं पाषाण काल आपको पढ़ा चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वीडियो देख सकते हैं। बात करते हैं सिन्धु घाटी सभ्यता की। तो सिन्धु घाटी सभ्यता भारत की ही नहीं बल्कि विश्व की प्राचीन सभ्यताओं में से एक है, जैसे मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता और चीन की सभ्यता। उनमें से एक भारत में सभ्यता थी, उसका नाम था सिन्धु घाटी सभ्यता। इसे अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे hadappa sabhyata या sarsvati sabyata. इसका जो काल माना गया है, अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग इसका काल माना है, पर सी फोर्टीन कार्बन फोर्टीन पद्धति है जिसे पुरातत्विक साक्ष्य मिले हैं, उससे इसकी आयु ज्ञात की गई है। तो इसका जो ऑथेंटिक जो मानी गई है काल, वो माना गया है चौबीस सौ बीसी से लेके सत्रह सौ बीसी तक। और इसका जो विस्तार है तीन देशों में फैला हुआ है, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और भारत। भारत में अगर बात की जाए, सबसे उत्तरी इसका जो स्थल था वो खोजा गया है मांडा। मांडा है ये जम्मू कश्मीर में और यह है चिनाब नदी के पास। वेस्टर्न साइड में देखा जाए तो ये था बलूचिस्तान में सुतका गेडोर और ये था दासक नदी के पास। सबसे इसका साउथ स्थल देखा जाए तो वो था दायमाबाद महाराष्ट्र में गोदावरी नदी के पास। और सबसे ईस्टर्न इसका स्थल था वो था आलमगीरपुर और ये मेरठ में था और हिंडन नदी के पास था ये। इसका जो टोटल एरिया माना गया है वो माना गया है तेरह लाख स्क्वायर किलोमीटर। इसकी जो लंबाई मानी गई है ईस्ट, ईस्ट से लेके वेस्ट तक तो सोलह सौ किलोमीटर और नॉर्थ लेके साउथ तक चौदह सौ किलोमीटर तक की है। बात करते हैं इसकी खोज की। तो इसकी जो खोज की गई थी, चार्ल्स मैनसन ने सबसे पहले अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में इस पे शोध किया था और इन्होंने अपनी पुस्तक में नैरेटिव ऑफ जर्नी में इन, इस स्थल के बारे में कुछ लिखा था, पर वो उतने सक्सेस नहीं हो पाए जितना कि उनको च-, होना चाहते थे वो। नेक्स्ट बात करते हैं वर्टन बंधु। तो वर्टन बंधु अठारह सौ छप्पन में कराची टू लाहौर एक रेलवे लाइन बिछा रहे थे। ये है लाहौर, ये है कराची। यहाँ से रेलवे लाइन बिछा रहे थे। तो रेलवे लाइन जब बिछा रहे थे तो वहाँ से कुछ ईंटें इनको मिली थी। तो जो ईंटें यहाँ से मिली थी उन्होंने ये रेलवे ट्रैक में बिछा दी थी या इस काम में लगा दी थी। उनको भी उस टाइम पे इस चीज़ का नॉलेज नहीं था। उसके बाद आए अलेक्जेंडर कनिंघम। इन्होंने अठारह सौ तिरपन से लेकर अठारह सौ छप्पन तक यहाँ पे काफ़ी शोध किए और अलेक्जेंडर कनिंघम जो थे तो भारतीय पुरातत्व के जनक भी माना जाता है इनको। लास्ट में फाइनल में आते हैं सर जॉन मार्शल। ये जो थे भारतीय पुरातत्विक विभाग, विभाग के प्रमुख माना, माने जाते हैं और इनके नेतृत्व में दयाराम साहनी और राखल दास बनर्जी ने खुदाई की थी।
सबसे पहला जो स्थल मिला था दयाराम साहनी जी को 1921 में मिला था, वो था हड़प्पा। और राख-, राखलदास बनर्जी ने जो खुदाई की थी उसमें इनको मोहनजोदाड़ो मिला था 1922 ईस्वी में। अब बात करते हैं कि मोहनजोदाड़ो से प्राप्त दो प्रमुख स्थल जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक था अन्नागार और एक था स्नानागार। तो अन्नागार जो था ये था सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत, और स्नानागार जो है इसकी लंबाई जो पूछी जाती है कभी-कभी तो वन वन पॉइंट एट एट, चौड़ाई जो है इसकी सेवन पॉइंट जीरो वन और गहराई जो है इसकी फोर पॉइंट फोर थ्री। और बात की जाए नगरों और घरों में विन्यास के लिए कौन सी पद्धति यूज़ होती थी, तो ये होती थी ग्रिड पद्धति। ग्रिड पद्धति क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। जैसे सीधी सीधी यहाँ पे सड़कें हैं, ये जो बीच में बचा है यहाँ पे घर होते थे, तथा सड़कें जो थी बिल्कुल सीधी होती थी। नेक्स्ट हम बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की थी और सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युग, युग में रखा गया है। सिंधु घाटी सभ्यता के मुख्य निवासी कौन थे? तो द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय थे। सिन्धु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हड़प्पा संस्कृति के सार्वजनिक सर्व सर्वाधिक स्थल जो खोजे गए हैं वो खोजे गए हैं गुजरात में, ये भी पूछा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता के बंदरगाह लोथल और सुतका गेडोर को माना जाता है। जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग के साथ साक्ष्य कहाँ मिलते हैं? तो कालीबंगन में मिलते हैं। तो और कालीबंगन का मतलब क्या होता है? तो काले रंग की चूड़ियाँ। नेक्स्ट बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार। जैसा कि मैंने आपको बताया ये जो सभ्यता थी अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत में फैली हुई थी। लगभग 1500 के स्थल यहाँ पे मिले हुए हैं, जिसमें से दो अफगानिस्तान में हैं, 500 के आसपास पाकिस्तान में और 1000 के आसपास भारत में हैं। अफगानिस्तान में जो स्थल मिले हैं वो मिले हैं सोतुगोई, दूसरा है मुंडीकाक, ये आपने याद रखना है। पाकिस्तान में तीन प्रांतों में मिले हैं, वैसे तो बहुत सारे हैं छोटे मोटे, पर जो पूछे जाते हैं मैं सिर्फ वो ही बताऊंगा आपको। पंजाब प्रांत जो है पाकिस्तान में पड़ता है। पंजाब में जो मिला है हड़प्पा मिला है और ये रावी नदी के किनारे पे है। सिंध प्रांत जो मिला है, सिंध प्रांत में जो मिला है मोहनजोदाड़ो मिला है, कोटदीजी और चौहदड़ो। मोहनजोदाड़ो जो मिला है सिंधु नदी के राइट हैंड साइड पे मिला है और कोटदीजी सिंधु नदी के बाएं ओर मिला है और एक मिला है चौहदड़ो। बलूचिस्तान प्रांत में मिला है सुतका गेडोर, डावरकोट और बालाकोट। तो कोट, कोट और डोर ये मिला है बलूचिस्तान प्रांत से।
बात की जाए भारत की, तो भारत के छः स्टेट्स में से सिंधु घाटी सभ्यता के जो साक्ष्य मिले हैं वो प्राप्त हुए हैं। सबसे पहले गुजरात की बात करते हैं, हरियाणा, पंजाब, महाराष्ट्र, राजस्थान और जम्मू कश्मीर। तो गुजरात में जो मिले हैं लोथल, सुतकोटड़ा, रंगपुर, रिजी, मालवद, देसुल, धोलावीरा और हरियाणा से मिला है राखीगढ़ी, बीरवाड़ा, बनावली, कुणाल और मीराथल। राखीगढ़ी यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है। इससे ये क्वेश्चन ये बनता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल भारत में कौन सा है, तो यह है राखीगढ़ी। और पूरी सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है, तो वो है मोहनजोदाड़ो। पंजाब से मिला है रोपड़, ये आपने देख लेना है। महाराष्ट्र से अहमदाबाद, राजस्थान से कालीबंगा जिसे काले रंग की चूड़ियाँ कहा जाता है, जम्मू कश्मीर से मिला है मांडा। नेक्स्ट बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल, नदी, उत्खनन उत्खननकर्ता एवं वर्तमान स्थिति। तो हड़प्पा सभ्यता की मैं आपको स्थिति बताता हूँ, कौन सी नदी पे है, किसने इसकी खोज की थी, ट्रिक से बताऊंगा जो कि आप कभी भूल नहीं पाएंगे। हड़प्पा सभ्यता का जो हड़प्पा स्थल है वो मिला है रावी नदी के किनारे। कैसे याद रखेंगे, जैसे हड़प्पा आ की मात्रा आ रही है, रावी में भी आ की मात्रा आ रही है, दया में भी आ की मात्रा आ रही है, तो हड़प्पा, रावी, दयाराम साहनी 1921 में खोजा गया ये, और पाकिस्तान का मोंटगोमरी जिला में ये स्थित है। मोहनजोदाड़ो जो है सिंधु नदी के तट पे हैं, राखलदास बनर्जी ने इसकी खोज की थी 1922 और पंजाब के सिंध प्रांत का लरकाना जिला में है ये। चौहंदड़ो जो है यह है सिंधु नदी के पास और गोपाल मजुमदार ने इसकी खोज की थी 1931 में और ये भी सिंध प्रांत में है। बात की जाए कालीबंगन की तो ये घग्गर नदी के पास है, बीबी लाल एवं बी के थापर ने इसकी खोज की थी। याद रखने का ट्रिक बताता हूँ मैं आपको, कालीबंगन जैसे काले रंग की चूड़ियाँ, ठीक है, और इस यहाँ पे आ रहा है काला और इसकी खोज की थी लाल, तो लाल और काली बंगन, बंगन को किस में बनते हैं, हाथ से, और हाथ से क्या लग जाता है, थप्पड़, तो थापर, ये भी याद रखना आपने। 1953 में इसकी खोज की गई थी और राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में इसकी खोज की गई थी। रोपड़ की बात की जाए तो यह है सतलुज में, सतलुज नदी के पास। यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खोज की थी 1953 से 1956 तक। पंजाब के रोपड़ जिले में है ये। लोथल जो है भोगवान नदी के पास है, रंगनाथ राव ने इसकी खोज की थी 1955 में और गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में ये है।
बनमाली या बनावली ये रंगोई नदी के पास है और रविंद्र सिंह बिष्ट ने इसकी खोज की थी उन्नीस सौ चौहत्तर में और हरियाणा के हिसार ज़िले में ये स्थित है। धोलावीरा की बात की जाए तो इसकी खोज भी रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी और ये गुजरात के कच्छ ज़िले में स्थित है। तो नेक्स्ट पार्ट हम पढ़ेंगे, इसके जो जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं या तो फिर आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।